नमस्कार दोस्तों, GS recipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम indian POLITY यानी कि CONSTITUTION के Citizenship चैप्टर यानी कि नागरिकता जो चैप्टर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड जितने भी पीवाईक्यू आए हुए हैं उनको एक ही वीडियो में डिस्कस कर दिया जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। और हाँ, अगर इस वीडियो की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। प्रश्न बोल रहा है कि नागरिकता संशोधन अधिनियम bharat के संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग के अंतर्गत जो है वो आता है। तो यह किस भाग के अंतर्गत आता है? यह भाग नंबर दो के अंतर्गत आता है। Option number B is the right answer. संविधान के भाग दो में अनुच्छेद नंबर पाँच से लेके अनुच्छेद नंबर ग्यारह तक में नागरिकता संबंधी प्रावधान जो हैं वो किए गए हैं। और bharat के संविधान में एकल नागरिकता का, किसका? एकल नागरिकता का प्रावधान जो है वह किया गया है। और संविधान में अनुच्छेद पाँच के तहत संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता के उपबंध किए गए हैं। पहला बोलता है उसमें से कि जो bharat के राज्य क्षेत्र में जन्मा हो वो bharat का नागरिक होगा। दूसरे नंबर पे जिसके माता या पिता में से कोई bharat के राज्य क्षेत्र में जम-, जन्मा था तो भी वो bharat का नागरिक होगा। और तीसरे नंबर पे बोलता है कि संविधान प्रारंभ से ठीक पहले कम से कम पाँच वर्ष तक bharat के राज्य क्षेत्र में मामूली तौर से निवासी रहा हो वह bharat का नागरिक होगा, यह बताया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है <clears throat> क्वेश्चन बोल रहा है कि bharat के संविधान के किस भाग में हम नागरिकता से संबंधित प्रावधानों को पाते हैं। तो हम किस भाग में यह पाया जाता है? यह जो है वह भाग दो में पाया जाता है। Option number B is the right answer. अनुच्छेद नंबर पाँच से अनुच्छेद नंबर ग्यारह तक। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान में के निम्न में से कौन से अनुच्छेद bharat में नागरिकता के विषय से संबंधित हैं। तो मैंने बताया था अनुच्छेद नंबर पाँच से ग्यारह तक नागरिकता से रिलेटेड है। Option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि bharat में नागरिकता की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी विशेषता जो है वह सही है। तो bharat में राज्य तथा राष्ट्र की दोहरी नागरिकता है, तो ये बात गलत है, इकहरी नागरिकता है। राज्य की एकल नागरिकता है, single citizenship of a state कहा जा सकता है। ये राज्य की बात कर रहा है, एक राज्य में एक नागरिकता की बात नहीं बोल रहा है। तीसरा ऑप्शन है संपूर्ण bharat की एकल नागरिकता, तो इसका सही जवाब यही हो जाएगा कि पूरे bharat में एकल नागरिकता है। Option number C is the right answer. क्योंकि अगर आप bharat के निवासी हैं, मतलब bharat की नागरिकता आपके पास है, तो ज़रूरी नहीं कि आप अगर उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं तो इसकी नागरिकता अलग होगी, बिहार के रहने वाले हैं इसकी नागरिकता अलग होगी, ऐसी बात नहीं है। ऐसी बात कहाँ पर होती है? ऐसी बात यूएसए में होती है। यूएसए में दो तरीके की नागरिकताएं चलती हैं। यूएसए में कुल पाँच राज्य हैं, पर सॉरी पचास राज्य हैं। उन पचास राज्यों में अमेरिका की जो नागरिकता है वो अलग है और फिर जो इनके एक एक राज्य में जाएंगे तो उनकी नागरिकता जो है वो अलग है। ऐसा रूल bharat में नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि <clears throat> bharat के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है bharat में केवल एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास है, क्या ये बात सही है? हाँ, ये भी बात बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है जो व्यक्ति जन्म से नागरिक हो केवल वही राष्ट्राध्यक्ष बन सकता है, ये बात जो है वो गलत है। तीसरी बात बोलता है कि जिस विदेशी को एक बार नागरिकता दे दी गई है किसी भी परिस्थिति में इस, इससे उसे वंचित नहीं किया जा सकता, ये भी बात गलत है। क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा option number A is the right answer, केवल एक सही। इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य नोट, नोट कर लीजिएगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद नंबर पाँच से ग्यारह भाग दो में भाग दो एवं नागरिकता अधिनियम 1955 तथा नागरिकता संशोधन अधिनियम 1986, 1992, 2003, 2015 एवं 2019 के अधीन bharat में एकल नागरिकता की व्यवस्था है। यहाँ केंद्र राज्य यहाँ पर यहाँ केंद्र राज्य की नागरिकता अन्य संघात्मक देशों जैसे अमेरिका की भांति दोहरी नहीं है, ना कि कोई भारतीय नागरिक एक समय में दो देशों की नागरिकता ग्रहण कर सकता है। संविधान के अनुच्छेद नंबर अट्ठावन के अधीन कोई भी व्यक्ति जो bharat का नागरिक हो राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र होगा। bharat में नागरिकता को बर्खास्त या नागरिकता से वंचित किए जाने की भी व्यवस्था जो है वह की गई है। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? वह होगा option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि देशीयकरण के द्वारा नागरिकता प्राप्त करने का जो आधार है वह क्या है? वह आधार है चयन की प्रक्रिया। Option number B is the right answer. देशीकरण द्वारा नागरिकता प्राप्त करने का आधार जो है वो चयन है। देशीयकरण द्वारा नागरिकता प्राप्त करने के आधार कोई भी विदेशी नागरिक bharat सरकार से देशीयकरण का प्रमाण पत्र प्राप्त करने का आवेदन कर सकता है। शर्तें पूरी, जो भी शर्तें दी गई हैं उन्हें पूरी करने तथा देशभक्ति की शपथ लेकर वह नागरिकता के लिए आवेदन दे सकता है। पूर्णतया संतुष्ट होने पर bharat सरकार नागरिकता का प्रमाण पत्र जो है वह भी दे सकती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि कौन नागरिकता के अर्जन हेतु, निम्न में से कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियत करने के लिए सक्षम है? तो कौन यह यह कार्य करने के लिए सक्षम है? वह है parliament यानी कि संसद। Option number D is the right answer. संविधान का अनुच्छेद नंबर 11 जो है संसद को नागरिकता के अधिकार अर्जन तथा समाप्ति को विनियमित करने की शक्ति देता है। भारतीय संविधान में नागरिकता का जो उल्लेख है वह भाग दो में अनुच्छेद नंबर पाँच से अनुच्छेद नंबर ग्यारह में वर्णित है। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के अनुसार निम्नलिखित आधार पर नागरिकता जो है वह ग्रहण की जा सकती है। पहली है जन्म से, अगर उसका जन्म bharat में हुआ हो।
दूसरा बोलता है वंश परंपरा द्वारा नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। तीसरा है देशीयकरण द्वारा नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। चौथा है पंजीकरण द्वारा नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। और पांचवा है भूमि विस्तार द्वारा नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? वह होगा option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है। किसके द्वारा नहीं प्राप्त की जा सकती है? वह है भारतीय बैंक में धन जमा करके नहीं प्राप्त की जा सकती। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? वह होगा option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत निम्नलिखित में से किनके द्वारा कोई व्यक्ति भारत का नागरिक जो है वह बन सकता है? जन्म द्वारा बन सकता है, बाई ओरिजिन यानी कि उद्भव द्वारा बन सकता है, पंजीकरण द्वारा बंद कर बन सकता है, राष्ट्रीयकरण द्वारा बन सकता है, राज्य क्षेत्र के मिल जाने से ये इसके कारण भी बन सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत का कोई नागरिक अपनी नागरिकता खो देगा यदि वह, यदि वह क्या क्या बोल रहा है? भारतीय नागरिकता का परित्याग करता है, बिल्कुल बात सही है। स्वेच्छा से किसी अन्य देश की नागरिकता प्राप्त करता है, ये भी बात सही है। तीसरा, किसी अन्य देश के नागरिक से विवाह करता है, ये बात गलत है। चौथी, सरकार की आलोचना करता है, ये भी बात गलत है। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. नागरिकता अधिनियम 1955 में अधिनियम या संवैधानिक व्यवस्था के अनुसार नागरिकता की समाप्ति के तीन कारण जो हैं वह बताए गए हैं। पहला कारण है स्वैच्छिक त्याग, यानी कि आप स्वेच्छा से नागरिकता को त्याग दें। दूसरा है बर्खास्तगी के द्वारा, यानी कि अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करने पर की जा सकती है। और तीसरा है वंचित करने पर, यानी कि आपके ऊपर राजद्रोह आदि के कारण ये ऐसा आपके साथ किया जा सकता है। किसी अन्य देश के नागरिक से विवाह करने व सरकार की आलोचना करने से नागरिकता समाप्त नहीं की जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि एक व्यक्ति अपनी नागरिकता खो देगा यदि वह क्या करता है? यदि वह नागरिकता का स्वेच्छा से परित्याग कर दे, ये भी बात सही है। दूसरा है सरकार उसकी नागरिकता वापस ले ले, ये भी बात सही है। तीसरा वह स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता ले ले, ये भी बात सही है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number D is the right answer. Option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत पंजीकरण द्वारा भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के लिए भारतीय मूल के व्यक्ति को भारत में कितने वर्ष जो है वो बिताने होंगे? कितने वर्ष बिताने होंगे? वो सात वर्ष बिताने होंगे। Option number C is the right answer. भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के धारा पाँच के भाग एक के उपखंड ए के तहत पंजीकरण द्वारा भारत में नागरिकता तभी प्राप्त की जाएगी जबकि संबंधित व्यक्ति कम से कम सात वर्षों तक भारत में रह चुका हो। और नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 को नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन के लिए लाया गया था। इस संशोधन के तहत 31 दिसंबर 2014 के या उससे पहले अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से भारत आए हिंदुओं, सिखों, बौद्धों और जैनियों, पारसियों एवं ईसाइयों को अवैध प्रवासी नहीं माना जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि नागरिकता का अर्थ क्या है? नागरिकता का अर्थ होता है नागरिकों के पूर्ण सिविल एवं राजनीतिक अधिकार, बिल्कुल सही बात है। दूसरा है लोकसभा संघ की और हर राज्य की विधानसभा के निर्वाचन के लिए मताधिकार, ये बात गलत है। तीसरा है संसद और विधानसभाओं का सदस्य बनने का अधिकार, ये बात बिल्कुल सही है। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number B is the right answer. भारतीय संविधान के प्रावधान अनुसार नागरिकों को पूर्ण सिविल व राजनीतिक अधिकार प्राप्त है तथा उन्हें उपर्युक्त अर्हता प्राप्त होने पर संसद व विधानसभाओं का सदस्य बनने का भी अधिकार प्राप्त है, परंतु मताधिकार का अधिकार उन्हें अपने निवास वाली विधानसभा के चुनाव में ही प्राप्त है। जैसे आप एक गांव के मेंबर हो, दूसरे गांव में अगर चुनाव चल रहा है, मान लो प्रधानी का चुनाव चल रहा है, तो वहाँ पे जाके आप वोट नहीं दे सकते। समझ में आ रही है बात? नहीं तो पता चल रहा है एक आदमी है, सौ गांव है, तो सौ के सौ गांव में जाके वोट दे रहा है, तो ये लॉजिक तो सही नहीं होगा ना। तो ये यही बात बोलता है, आप जिस गांव के निवासी हो उस गांव का अगर पंचायत का चुनाव हो रहा है प्रधान का, तो आप उसमें वोट दे सकते हो, बगल के गांव में आप वोट नहीं दे सकते हो। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को संसद ने किस तिथि को पारित किया था? ये जो पारित किया था यह 11 दिसंबर 2019 को पारित किया था। Option number A is the right answer. नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को लोकसभा द्वारा 9 दिसंबर, 9 दिसंबर 2019 को तथा 11 दिसंबर 2019 को राज्यसभा द्वारा पारित हुआ। राष्ट्रपति ने 12 दिसंबर, 12 दिसंबर 2019 को इस पर अपनी स्वीकृति जो है वो प्रदान की तथा इस अधिनियम के प्रावधान जो हैं वह 10 जनवरी 2020 से लागू हैं। इस अधिनियम के अनुसार 31 दिसंबर 2014 या उससे पहले अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से bharat आए आए हुए विभिन्न छह समुदायों यथा हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी तथा ईसाई को अवैध प्रवासी जो है वह नहीं माना जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि अनिवासी भारतीय यानी कि एनआरआई bharat में रुपया लेखा और विदेशी मुद्रा लेखा दोनों नहीं रख सकते हैं। क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात जो है वह सही है। अगले क्वेश्चन, अगले मतलब कथन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा कथन है कि राष्ट्रीय महिला आयोग ने संतुष्टि की है कि अनिवासी भारतीयों के विवाहों का पंजीकरण अनिवार्य कर दिया जाए। ये भी बात बिल्कुल सही है। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. Both A and B are correct. अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। ऐसा व्यक्ति जो bharat का नागरिक या भारतीय मूल का है और bharat के बाहर कम से कम 183 डेज यानी कि एक सौ तिरासी दिन निवास करता है, अनिवासी भारतीय एनआरआई कहलाता है। ठीक है, अनिवासी भारतीय bharat में रुपया लेखा और विदेशी मुद्रा लेखा दोनों नहीं रख सकते हैं। हाल ही में राष्ट्रीय महिला आयोग ने संतुष्टि की है कि अनिवासी भारतीयों के विवाहों का पंजीकरण अनिवार्य कर दिया जाए। एनआरआई एनआरआई के लिए उपबंध विभिन्न सुविधाएँ निम्न हैं। पहली सुविधा है अचल संपत्ति में निवेश, दूसरी सुविधा है कर देयता में छूट, तीसरी सुविधा है जमाओं की जमानत पर ऋण की सुविधा, चौथा है विदेशी मुद्रा में जमा का आहरण, पांचवा है शेयरों प्रतिभूतियों में निवेश, छठवां है भारतीय संस्थाओं कंपनियों में जमा। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वह क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक प्रवासी भारतीय नागरिक ओसीआई के बारे में सही नहीं है? कौन सा कौन सी बात सही नहीं है? वह है एक ओसीआई सभी मामलों में एनआरआई के बराबर होता है। यह जो है बात सही नहीं है। Option number C is the right answer. प्रवासी भारतीय नागरिक यानी कि ओसीआई सभी मामलों में एनआरआई के बराबर होता है। ओसीआई का पूरा नाम होता है ओवरसीज सिटीजन ऑफ india. यह जो होता है सभी मामलों में एनआरआई के बराबर होता है। यह कथन जो है वो गलत है। ठीक है, बाकी सारे कथन जो हैं वो सही हैं। सारे कथन क्या क्या बोलता है? पहला कथन बोलता है कि एक ओआईसी किसी दूसरे देश का नागरिक होता है, सही बात है। दूसरा, एक ओआईसी के पास bharat आने के लिए एकाधिक प्रवेश दीर्घकालिक वीजा होता है, सही बात है। तीसरा, सार्वजनिक रोजगार रोजगार में अवसर की समानता के मौलिक अधिकार का हकदार नहीं है, ये भी बात सही है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि प्रवासी भारतीय नागरिक ओसीआई यानी कि ओवरसीज सिटीजन ऑफ india योजना पर मार्च 2021 में जारी नवीनतम अधिसूचना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखते हैं क्या-क्या कथन है।
पहला कथन है, आपको विचार करना है, बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला है कि ओसीआई कृषि भूमि खरीद सकता है, ये बात जो है वो गलत है। दूसरा है ओसीआई चिकित्सक, अधिवक्ता, वास्तुविद तथा चार्टेड अकाउंटेंट का पेशा अपना सकता है, ये बात बिल्कुल सही है। तीसरा कथन है कि ओसीआई को उन क्षेत्रों में जाने के लिए विशेष अनुमति चाहिए जिन्हें केंद्रीय सरकार या सक्षम अधिकारी द्वारा संरक्षित या निर्बंधित या प्रतिषिद्ध क्षेत्र घोषित किया गया है, ये बात भी बिल्कुल सही है। चौथा कथन है कि ओसीआई किसी भी अनुसंधान, किसी भी मिशनरी या पत्रकारिता गतिविधि को प्रारंभ कर सकता है, ये बात जो है वह गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा दो और तीन सही, बाकी पहला और तीसरा, पहला और चौथा गलत। Option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि overseas citizen of India OCI card योजना के बारे में क्या सही है? तो ये जो पहला कथन है कि कार्ड धारक को भारत आने के लिए बहुउद्देशीय लाइफ टाइम वीजा मिलता है, यही बात जो है वह सही है। Option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है आपका कि नागालैंड, आसाम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश तथा गोवा की प्रादेशिक मांगों को देखते हुए भारत के संविधान में अनुच्छेद 371 ए से लेकर 371 आई अंतर्विष्ट किए गए हैं, ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है भारत तथा संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए के संविधानों में दो राज्य तंत्र, संघ और राज्य हैं, किंतु नागरिकता इकहरी है, ये बात गलत है। यूएसए में दोहरी नागरिकता है। तीसरा कथन क्या है कि कोई व्यक्ति जो देशीयकरण द्वारा भारत का नागरिक है कभी भी अपनी नागरिकता से वंचित नहीं किया जा सकता, ये भी बात गलत है, वंचित किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केवल वन सही, बाकी सब गलत। Option number D is the right answer. तो ये जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।